Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो स्टार्ट कर रहे हैं PHYSICS का सैंपल पेपर नंबर टू। इसके पहले कल हम लोगों ने PHYSICS का सैंपल पेपर नंबर वन किया था, तो अब कर रहे हैं सैंपल पेपर नंबर टू। चलिए स्टार्ट करेंगे, वन बाय वन क्वेश्चन देखेंगे। तो सबसे पहले देख रहे हैं बहुविकल्पी प्रश्न, इसमें हमको क्या देखना है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के सही आंसर मार्क करने हैं। तो सबसे पहला है विद्युत धारता का एसआई मात्रक। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन होता है। विद्युत धारता का जो एसआई मात्रक हुआ करता है वो आप सभी जानते हैं क्या हुआ करता है, फैरड। ओके, फैरड या फैराड कुछ भी बोल दो। एम्पियर का मात्रक, एम्पियर किसका मात्रक है भाई, विद्युत धारा का।
विद्युत धारा
ओके, धारा के चुंबकीय प्रभाव की खोज किसने करी, ओर्स्टेड ने करी।
ओरेस्टेड
वन वेबर पर मीटर स्क्वायर किसका मात्रक है, वन वेबर पर मीटर स्क्वायर चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक है।
चुंबकीय फ्लक्स चुंबकीय
एक मिनट एक मिनट, चुंबकीय क्षेत्र का होगा, चुंबकीय फ्लक्स का नहीं होगा। क्यों नहीं होगा चुंबकीय फ्लक्स का? क्योंकि फाई इज इक्वल्स टू होता है B dot A, phi is equal to होता है बी इंटू ए और बी इज इक्वल टू होता है फाई अपॉन ए।
फाइव पॉइंट
ओके, तो इसमें जल्दबाजी मत करिएगा मेरे जैसे, आप लोग आराम से टाइम लेकर के इसको करिएगा। तो चुंबकीय क्षेत्र है, चुंबकीय फ्लक्स नहीं, करेक्ट आंसर दिया भी है चुंबकीय क्षेत्र। ये देखो भाई पांचवी क्लास का क्वेश्चन, ओजोन मंडल अवशोषित करता है किसको भाई साहब, परावैगनी किरणन को, ठीक ना। तालाब की सतह उठी हुई दिखाई देती है, क्यों भाई, अपवर्तन के कारण, प्रकाश का अपवर्तन के कारण। तालाब की सतह हो या परख नली हो या सिक्का हो, परावर्तन लगा दिया, ओके, ऐसा भी होता है एग्जाम में भाई साहब, याद रखिएगा। तो प्रकाश का अपवर्तन, मन करेगा अपवर्तन और टिक लगा के आ जाओ किसमें, परावर्तन में।
परावर्तन।
ऐसा भी हुआ होगा आपके साथ कि पेन कहीं और चल गई, समझ गए ना, तो ध्यान रखिएगा। यस, ओके ओके बेटा, सॉरी। हम्म, अगला क्वेश्चन देखिए, इलेक्ट्रॉन वोल्ट निम्न में से किसका मात्रक है, बताइए। इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसका मात्रक है, ऊर्जा का। इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसका मात्रक है, ऊर्जा का। अब आप कहेंगे क्यों है इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा का मात्रक? भाई साहब इलेक्ट्रॉन की जो किसी भी आवेश की ऊर्जा होती है यू इक्वल टू कितनी होती है, Q into V, Q into V.
V
अब इलेक्ट्रॉन आप ले लेते हैं, क्यू की जगह इलेक्ट्रॉन ले लेंगे और इसको वी ले लेंगे, है ना, ए, ए, और कोई भी वोल्टेज we दे देंगे इसको, तो उसकी जो ऊर्जा बनेगी कितनी बनेगी, इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो इसलिए इसका मात्रक किसका मात्रक होगा, ये ऊर्जा का। चलिए अब आते हैं, हमको भरना है रिक्त स्थानों की पूर्ति, ठीक है ना, रिक्त स्थानों की पूर्ति करेंगे। पहला है विभव मापी को एक, ठीक ना, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। एक मिनट एक मिनट एक मिनट, क्वेश्चन नंबर, प्रश्न क्रमांक टू। हाँ, विभव मापी को एक किस प्रकार का वोल्ट मीटर कहते हैं? तो विभव मापी को हम आदर्श वोल्ट मीटर कहते हैं, ठीक है ना। विभव मापी जो होगा यहाँ पर, विभव मापी एक आदर्श वोल्ट मीटर कहा जाता है। शंट को हमेशा किसमें जोड़ते हैं भाई, समांतर में। शंट को किसमें जोड़ते हैं, समांतर में।
सर विभव मापी वाला आदर्श।
अरे भाई विभव मापी आदर्श वोल्ट मीटर होता है, क्योंकि विभव मापी जो होता है पूरा पूरा सही वोल्ट देता है आपको नाप करके, है ना, शुद्ध वोल्टेज देता है एकदम, कभी भी खुद से कोई करंट नहीं खाता है वो सर्किट से, इसलिए वो आदर्श वोल्ट मीटर हुआ करता है। बोलो क्लियर हुआ कि नहीं हुआ?
Yes sir yes sir
चलिए ठीक है, अब इसके बाद देखिए दूसरा जो क्वेश्चन है, ये दूसरे पेज पे आ गया अपन, क्या पहला ही पेज चल रहा है।
नहीं नहीं सर सर
चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कह रहा है? किसी परिपथ में धारा का मान बदलने पर दूसरे परिपथ में प्रेरित विद्युत वाहक बल का मान उत्पन्न होना क्या कहलाता बताइए। इसको बोलते हैं अन्योन प्रेरण। क्या बोलते हैं?
अन्योन प्रेरण।
अन्योन प्रेरण। भाई एक परिपथ आपके सामने है और एक परिपथ में आप धारा का मान बदलो और दूसरे परिपथ में आपका विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाए तो इस घटना को क्या बोलते हैं?
अन्योन
अन्योन प्रेरण। इसको म्यूचुअल इंडक्शन बोलते हैं इंग्लिश में, है ना? तो इसे बोलते हैं अन्योन प्रेरण, ठीक है ना? इसे आप क्या बोलेंगे? अन्योन प्रेरण बोलेंगे। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, द्रव्य की तरंग प्रकृति की प्रायोगिक पुष्टि। भाई द्रव्य की तरंग प्रकृति की प्रायोगिक पुष्टि किसने की थी बताइए एक बार। द्रव्य की तरंग प्रकृति की किसके प्रयोग के द्वारा, सॉरी किसने नहीं की थी, किसके प्रयोग के द्वारा द्रव्य की तरंग प्रकृति की प्रायोगिक पुष्टि किसके प्रयोग के द्वारा की गई थी? तरंग प्रकृति किससे प्रूव होती है?
सर
देखिए ध्रुवण जो होता है, ध्रुवण से, ध्रुवण से प्रूव होता है कि जो तर, तरंग है वो अनुप्रस्थ है, है ना। तो कॉपी में आप लोग लिख लीजिए कि ध्रुवण से क्या प्रूव होता है। ध्रुवण से ये प्रूव होता है कि जो आपकी तरंग है वो क्या है, अनुप्रस्थ है, है ना, अनुप्रस्थ तरंग के लिए प्रूव होता है। परंतु द्रव की तरंग प्रकृति को पुष्ट करने के लिए, है ना, यंग का डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट। यंग का कौन सा एक्सपेरिमेंट? डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट। तो इसके लिए दो एक्सपेरिमेंट आपको मैं लिखा देता हूं। तरंग प्रकृति को पुष्ट करने के लिए एक था यंग का द्विस्लिट प्रयोग, लिख लो भाई साहब। हाँ, एक तो यंग का द्विस्लिट प्रयोग है तरंग प्रकृति को पुष्ट करने के लिए, एक तो है यंग का द्विस्लिट प्रयोग, ठीक है, यंग का द्विस्लिट प्रयोग। दूसरा प्रयोग है पतली धातु का विवर्तन प्रयोग, पतली धातु का विवर्तन प्रयोग। हाँ, तो दो प्रयोग थे, दो प्रयोग के माध्यम से द्रव की तरंग प्रकृति की पुष्टि हो गई। एक तो हो गया यंग का डबल स्लिट प्रयोग, यंग का द्विस्लिट प्रयोग, और दूसरा पतली धातु का विवर्तन प्रयोग, ठीक है। चलिए अगला देखिए, सघन माध्यम में प्रकाश की चाल विरम माध्यम के अपेक्षा क्या होती है भाई साहब? कम होती है। क्या होती है? कम होती है। क्यों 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 होती है भाई साहब? V is inversely proportional to mu. तो सघन माध्यम का म्यू ज्यादा होता है तो वेग क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। चलिए ये वाला भी हो गया। सघन माध्यम में प्रकाश की चाल क्या होती है? कम होती है, ठीक है ना।
सर कम
चलिए अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हाँ, अरे देखिए भाई क्या दिक्कत है भाई, मैंने फॉर्मूला भी लिख दिया है ना आपको, मैंने लिखा तो V is inversely proportional to mu, ये आपने पढ़ रखा है।
नहीं आया।
तो सघन माध्यम का म्यू ज्यादा होता है तो वेग क्या होगा?
कम।
कम होगा, समझ गए ना, वेग क्या होगा? कम होगा। देखिए आपको ऑब्जेक्टिव करने हैं तो आपका जो थ्योरी पोर्शन है वो अच्छा स्ट्रांग तो होना चाहिए। अगर थ्योरी पोर्शन आपका लूज है तो ऑब्जेक्टिव आपको परेशान करेंगे, आपको, आपको मतलब समझ नहीं आएगा ये कैसे हो रहा है। तो थ्योरी पोर्शन अब तो इतना समय बचा नहीं है, तो अब ये है कि जो हो रहा है सो हो रहा है, उसको याद भी कर लें, और अगर थ्योरी पोर्शन कंप्लीट कर सकते हैं, कुछ बच कुछ गया है तो वो आप कर लें, ठीक है ना।
चलिए अगला देखिए क्वेश्चन, इलेक्ट्रॉन वोल्ट का विमीय सूत्र। भाई इलेक्ट्रॉन वोल्ट क्या है? ऊर्जा होती है ना, और ऊर्जा का विमीय सूत्र होता है एम एल टू टी की power minus two. Okay, hydrogen परमाणु की आयनन ऊर्जा आपको बतानी है। तो हाइड्रोजन परमाणु की आयनन ऊर्जा भाई साहब एक इलेक्ट्रॉन होता है और पहले शेल में जो इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा होती है minus thirteen point six electron volt हुआ करती है। अगर इसको इतनी ही ऊर्जा दे दोगे तो ये बाहर भागे आएगा इलेक्ट्रॉन छोड़ करके अपनी शेल को, तो इसकी आयनन ऊर्जा कितनी होगी? प्लस का thirteen point six electron volt. तो इसकी ऊर्जा है कितनी? प्लस का थर्टीन पॉइंट सिक्स इलेक्ट्रॉन वोल्ट। बोलिए क्लियर हो गया? यही आयनन ऊर्जा है। और अगर बंधन ऊर्जा भी पूछ लिया जाए तो यही आपको बंधन ऊर्जा लिखनी पड़ेगी, ठीक है ना, बट वो माइनस में होगी जितने से बंधा रहता है, है ना। चलिए आगे अगला क्वेश्चन, सही जोड़ी बनाओ। तो भाई साहब सही जोड़ी बनाने में देखिए सबसे पहला है कि छोटा दंड चुंबक। भाई छोटा जो चुंबक होता है वो क्या होता है? तो छोटा जो चुंबक हुआ करता है वो चुंबकीय द्विध्रुव होता है भाई साहब, बिल्कुल सही है। प्रतिबाधा का मात्रक, अरे कोई हो, प्रतिबाधा हो, प्रतिघात हो, प्रतिरोध हो, सबका मात्रक क्या होता है? ओम होता है। अवरक्त किरणों का काम क्या होता है? अंधेरे में फोटोग्राफी करने में, नाइट विजन कैमरे में अवरक्त किरणों का इस्तेमाल होता है। प्रकाश का तरंग सिद्धांत हाइगन ने दिया था, बहुत शानदार सिद्धांत था, है ना। <clears throat> और देखिए फोटोन का तरंग दैर्ध्य, भाई फोटोन का तरंग दैर्ध्य आप लोगों को पता है, तरंग दैर्ध्य लैम्डा इक्वल टू, है ना, फोटोन का तरंग दैर्ध्य देखिए lambda equal to H upon P, lambda equal to H upon P. अब यहाँ पे, यहाँ पे ये कहा गया है सी अपॉन we कहा जा रहा है, मतलब ये भी वेलोसिटी है और ये भी वेलोसिटी है, ये भी वेग है, ये भी वेग है। एक मिनट, एक मिनट, मेरे ख्याल से फ्रिक्वेंसी है, मेरे ख्याल से क्या है, फ्रिक्वेंसी है, है ना। तो फ्रिक्वेंसी की वजह से सी बाई लैम्डा, देखिए क्या होता है फॉर्मूला मैं बता देता हूं आपको, C equal to nu lambda, पढ़ाया मैंने आपको, C equal to nu lambda, तो lambda equal to C by nu. तो बेटा ये वेलोसिटी नहीं है, ये क्या है, फ्रिक्वेंसी है। क्या है, फ्रिक्वेंसी है। तो इसको अगर आप फ्रिक्वेंसी के रूप में देखेंगे तो फोटॉन का तरंग दैर्ध्य सी अपॉन न्यू आएगा, और क्यों ना आए, क्योंकि फोटॉन जो होता है प्रकाश के वेग से गमन करता है, तो फोटॉन का तरंग दैर्ध्य कितना हो जाएगा, सी अपॉन न्यू। ठीक है जी। प्रोटॉन की खोज किसने करी, प्रोटॉन की खोज किसने करी बताओ भाई साहब, जेम्स चैडविक ने करी। प्रोटॉन की खोज किसने करी, जेम्स चैडविक ने कि रदरफोर्ड ने?
रदरफोर्ड
हाँ रदरफोर्ड ने की थी प्रोटॉन की खोज, रदरफोर्ड ने। यस बेटा,
कुछ नहीं।
हाँ, तो प्रोटॉन की खोज जो है रदरफोर्ड ने करी थी। अब देखिए न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी, न्यूट्रॉन की खोज की थी जेम्स चैडविक ने। न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी, जेम्स चैडविक ने। ओके, प्रोटॉन के लिए लिख लीजिए रदरफोर्ड, ठीक ना, और यहाँ पे जेम्स चैडविक, नोट कर लीजिए इसको मैं।
ईट पर नाचे।
यस, तो देखिए एक ट्रिक है यहाँ पर सीपी ने बताई है जिसका नाम है ईट पर नाचे। ओके, ईट पर नाचे, ठीक है ना।
तो इससे आप पता लगा सकते हैं, ई मतलब इलेक्ट्रॉन और ई मतलब इलेक्ट्रॉन ही हुआ ना।
Yes sir.
हाँ, तो इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की है बताइए?
Thomson.
थॉमसन ने की है। तो <clears throat> यहाँ पे इलेक्ट्रॉन के लिए अपने पास आ गया थॉमसन। पा, पा मतलब प्रोटॉन, प्रोटॉन के लिए रदरफोर्ड है, ओके। और ना मतलब न्यूट्रॉन, और न्यूट्रॉन के लिए क्या है?
Chadwick.
Chadwick है। तो इससे ये आपको याद रहेगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
बल का सूत्र है Q V B sine theta.
देखिए अगला क्वेश्चन क्या है। निम्न में से निम्न प्रश्नों के उत्तर एक शब्द में, एक शब्द एक शब्द वाक्य में दीजिए। आपको देना है एक शब्द या एक वाक्य में आपको उत्तर देना है निम्न प्रश्नों के। देखिए तो लॉरेंज बल का सूत्र लिखना है। सबसे पहले लॉरेंज बल का सूत्र सभी को याद है, Q V B sine theta होता है। उस भौतिक राशि का नाम बताइए जिसे वेबर में नापा जाता है, सब लोग जानते हैं। चुंबकीय फ्लक्स होती है वो भौतिक राशि जिसे आप किसमें नापते हैं? वेबर में नापते हैं, है ना, वेबर में नापा जाता है। अगला देखिए क्या कह रहा है, विद्युत चुंबकीय तरंगों की प्रकृति आपको बताना है कि विद्युत चुंबकीय तरंगे किस प्रकृति की हुआ करती हैं। भाई साहब बताइए विद्युत चुंबकीय तरंगों की प्रकृति क्या होती है? हाँ, विद्युत चुंबकीय तरंगे क्या होती हैं? अनुप्रस्थ होती हैं। कैसी होती हैं? अनुप्रस्थ तरंगे होती। तो यहाँ पर आप अनुप्रस्थ तरंगे लिख सकते हैं कि विद्युत चुंबकीय तरंगे जो होती हैं अनुप्रस्थ प्रकृति की हुआ करती हैं। और विद्युत चुंबकीय तरंगों में विद्युत क्षेत्र ई और चुंबकीय क्षेत्र बी परस्पर क्या होते हैं? लंबवत होते हैं। अगला क्वेश्चन बहुत ही सरल, गोलीय दर्पण की वक्रता त्रिज्या और फोकस दूरी में क्या संबंध है भाई साहब? F equal to R by two. प्रकाशीय संसूचक का उदाहरण दीजिए। अब ये वैसे सिलेबस से हट चुका है। प्रकाशीय संसूचक मतलब फोटो सेंसिटिव उपकरण का उदाहरण दीजिए। तो जो फोटो डायोड होता है, क्या होता है? फोटो डायोड, वो मतलब अपने ऊपर क्या करता है? फोटो डायोड जो होता है अपने ऊपर लाइट को आपतित होने देता है और बदले में क्या बनाता है? बदले में बिजली डेवलप करके एक तरीके से आपको दिया करता है। तो उसको बोलते हैं फोटो डायोड। क्या बोलते हैं इसको? फोटो डायोड। ये सोलर सेल के जैसे काम करता है। <clears throat> जीरो डिग्री केल्विन पर निज अर्धचालक यानी कि शुद्ध अर्धचालक, भाई जीरो केल्विन पर आप अगर उसको चलाओगे तो उसमें इलेक्ट्रॉन और होल टूटेंगे ही नहीं, और इलेक्ट्रॉन और होल नहीं टूटेंगे तो चालन नहीं होगा, कंडक्शन नहीं होगा, और कंडक्शन नहीं होगा तो क्या हो जाएगा ये? लियो भाई साहब इसने लिख रखा है अति चालक, बिल्कुल गलत है ये, यहाँ पर लिख लो कुचालक लिख लो, है ना। तो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर निज अर्धचालक किसकी तरह व्यवहार करता है? जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर निज अर्धचालक जो है अतिचालक नहीं है भाई साहब, यहाँ पर लिख लो अचालक लिख लो या कुचालक कह लो, क्योंकि जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर कोई इसके बॉन्ड ही नहीं टूटेंगे, इसलिए किसके जैसे व्यवहार करेगा ये? कुचालक के जैसे, ठीक है ना। इसको सही कर लो, कुचालक है इसका आंसर।
पीएन संधि डायोड में अवक्षय परत में कैसे आयन होते हैं? निश्चल निश्चल मतलब जो चल ना सके, निश्चल मतलब जो चल ना सके। मैंने बताया था जब मैंने आपको पढ़ाया था कि बीच में इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन, यहाँ वाले इलेक्ट्रॉन इधर चले गए, यहाँ वाले होल इधर चले गए, और बीच में उनके मम्मी पापा जो पहले बैठे हुए थे उनकी तकवारी कर रहे थे, वो बस बैठे रहते हैं। तो इनको क्या बोलते हैं हम? इमूवेबल आयन। इमूवेबल यानी कि निश्चल, जो चल नहीं सकते हैं, ठीक है ना। चलिए <clears throat> क्वेश्चन नंबर पाँच, अब बड़े क्वेश्चन आ चुके हैं, दो दो मार्क्स वाले। दो आवेशित कणों के मध्य लगने वाले विद्युत बल गुरुत्वाकर्षण बल में आ, तो अंतर स्पष्ट करना है। तो भाई विद्युत बल जो होता है आकर्षण प्रतिकर्षण दोनों प्रकृति का होता है, गुरुत्वाकर्षण बल केवल आकर्षण प्रतिकृति का होता है। समझ में आ गया ना। चलिए किसी चल चालक को आवेशित करने की चालन विधि को समझाइए। तो बहुत ही सिंपल है, चालन विधि के लिए आप एक अनावेशित चालक रख लीजिए और दूसरा कंडक्टर रख लीजिए जो चालक है। चालक से सीधे एक वायर लगाइए, दूसरे को टच कर दीजिए, ये चालित हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। थर्मिस्टर ताप प्रतिरोधक क्या है? ऐसी
एक प्रतिरोध का एक प्रकार होता है जो तापमान अल्प परिवर्तन करने पर करने पर
हाँ प्रतिरोध का एक प्रकार होता है जो तापमान पे अल्प परिवर्तन करने पर वो जिसका प्रतिरोध बदल जाता है तो उसको बोलते हैं हम ताप प्रतिरोधक थर्मिस्टर, ठीक ना।
यस सर दो प्रकार।
तो ये तापमान पर डिपेंड करने वाला जो होता है प्रतिरोध हुआ करता है। थर्मिस्टर के उपयोग देखिए, तो थर्मिस्टर के उपयोग स्टेबलाइजर में है, जो आजकल ऑटो कट डिवाइसेस आती हैं, ऑटो कट स्वचालित डिवाइसेस आती हैं, उसमें उपयोग होता है।
स्टेबलाइजर
ओके, <clears throat> और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, पढ़ लीजिएगा इसको।
टेलीविज़न
थर्मिस्टर का उपयोग किया जाता है, ठीक ना। आपने देखा होगा कोई चीज़ बहुत गर्म हो जाती है और अपने आप बंद हो जाती है, है ना। जो आपके घर में वोल्टेज रेगुलेटर वगैरह हुआ करते हैं वो अपने आप चलते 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 बंद हो जाते हैं, है ना। तो ये थर्मिस्टर के ही कमाल से हुआ करता है। एक एम्पियर को परिभाषित कीजिए, तो एक एम्पियर को परिभाषित करने के आपके पास में कई तरीके हैं। एक सेकंड रुक जाइए थोड़ा। हाँ, तो एक एम्पियर को परिभाषित करना है। एक एम्पियर को कैसे परिभाषित करेंगे? कई तरीके हैं एक एम्पियर को परिभाषित करने के। चाहे आप तो अब अब बी I L से परिभाषित कर लें, तो जैसे F इक्वल टू फार्मूला क्या होता है, F equal to mu naught upon Q V B sine theta होता है ना।
Yes sir
F equal to Q V B sine theta से भी आप परिभाषित कर सकते हैं, Q V B sine theta से भी परिभाषित कर सकते हैं क्या, बट इसमें क्यू में क्यू वी बी में तो आई तो आता नहीं है, तो आप इसको F equal to bill sine theta से परिभाषित कर सकते हैं, ठीक है ना। तो F equal to bill sine theta से ही परिभाषित कर सकते हैं।
ideal से
तो बिल में क्या mu naught upon four pi आता है कि नहीं आता?
नहीं आता सर।
नहीं आता है।
सर आइडियल से कर लीजिए ना mu
बिल साइन थीटा से परिभाषित कर सकते हैं, ठीक है ना। और आप F equal to mu naught upon four pi I D L sine theta upon R square से भी आप इसको परिभाषित कर सकते हैं। तो क्या करना पड़ेगा आपको, देखिए ये एक एम्पियर है तो mu naught upon four pi की वैल्यू कितनी होती है, टेन की पावर माइनस सेवन।
टेन की पावर माइनस सेवन।
तो ये भी टेन की पावर माइनस सेवन ले लेना और ये भी आप टेन की पावर माइनस सेवन ले लेना। ओके, डी एल कितना ले लेना, वन मीटर, और साइन थीटा साइन नाइन्टी ले लेना, आर कितना ले लेना, वन ले लेना। सब कुछ वन लेने पर जो करंट की वैल्यू आएगी कितने एम्पियर हो जाएगी, वन एम्पियर हो जाएगी, ठीक है ना।
हाँ, धारा मापी की सुग्राहिता से आप क्या समझते हैं? धारा मापी की सुग्राहिता क्या हुआ करती है? देखिए धारा मापी की जब सुग्राहिता पूरी जाए तो आपको पता चलता है क्या करंट सुग्राहिता, मतलब धारा सुग्राहिता, तो थीटा अपॉन आई है ना।
एक के अंदर
प्रति एकांक धारा पर जो विक्षेप होता है उसको हम क्या बोलते हैं? धारा मापी की सुग्राहिता। अब इसका फॉर्मूला आप बना लीजिएगा, है ना। I इक्वल टू कितना हुआ करता है? आई प्रोपोर्शनल टू थीटा हुआ करता है ना, है ना। तो I is equal to G theta करके कुछ, सी थीटा करके कुछ हुआ करता है।
यस सर एकांक
सी की वैल्यू, सी की value equal to G upon N B A कुछ आती है, तो वही इसकी धारा मापी की क्या होती है?
यस सर शुक्र
सुग्राहिता हुआ करती है। चलिए चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर आठ है। क्या कहा जा रहा है यहाँ पे कि प्रतिबोध प्रतिरोध बॉक्स के अंदर लगी हुई कुंडली के कुंडली को बनाने के लिए तार दोहरा मोड़ा जाता है। कल भी मैंने बताया था आपको कि इसको तार दोहरा क्यों मोड़ा जाता है, क्योंकि एक बार धारा इधर से आएगी और एक बार धारा उल्टी तरफ से आएगी, तो जो चुंबकीय क्षेत्र बनेगा एक दूसरे क्या कर देंगे, कैंसिल कर देंगे, जिससे कि कोई प्रतिरोध बॉक्स में और कोई दिक्कत भंवर धारा वगैरह जन्म न लें, इसलिए इसको तार को दोहरा मोड़ा जाता है। नागरिक विद्युत वितरण में प्रत्यावर्ती धारा दी जाती है, दिश धारा क्यों नहीं? क्योंकि भाई साहब जो प्रत्यावर्ती धारा होती है उसको एम्पलीफाई करना, उसको प्रवर्धित करना बहुत आसान है और दिष्ट धारा को प्रवर्धित किया नहीं जा सकता है, इसलिए प्रत्यावर्ती धारा दी जाती है। अगला संयुग्मी फोकस क्या है? मैंने कल बताया था मुख्य अक्ष में दो जोड़े होते हैं बिंदुओं के, जिसमें वस्तु को पहले रखोगे तो इमेज यानी प्रतिबिंब दूसरे स्थान पर, और अगर वस्तु को दूसरे स्थान पर रखोगे तो प्रतिबिंब पहले स्थान पर बनेगा। ऐसे जोड़ों को क्या बोलते हैं? संयुग्मी फोकस कहते हैं। लंबन किसे कहते हैं? लंबन सापेक्षिक विस्थापन में जो त्रुटि समझ में आती है आंख को ऊपर नीचे करने पर, ये त्रुटि क्या कहलाती है? लंबन कहलाती है। समझ गया ना? इसलिए आपको जब भी एक्सपेरिमेंट करने को बोला जाता है पिन वाला PHYSICS में, तो आपको बोला जाता है कि आप परपेंडिकुलर देखें, क्योंकि अगर आप यहाँ से देखेंगे तो आपको ये वाली पिन यहाँ समझ में आएगी, और अगर आप यहाँ से देखेंगे तो ये वाली पिन आपको यहाँ समझ में आएगी, इसलिए ऊपर से देखा जाता है। तो ये जो सापेक्षिक त्रुटि हुआ करती है विस्थापन की, इसको लंबन कहते हैं। प्रकाश विद्युत प्रभाव में निरोधी विभव बताती है, तो मैंने बताया था इसमें प्रकाश विद्युत प्रभाव में एनोड पोटेंशियल, वो विभव <clears throat> जिसमें करंट का मान कितना हो जाता है? जीरो। वो विभव का जिसमें करंट का मान क्या हो जाता है?
ज़ीरो।
जीरो। उस विभव को हम क्या बोलते हैं? निरोधी विभव बोला करते हैं, ठीक है ना। आप विभव को, एनोड के पोटेंशियल को लगातार कम करते जाएंगे। देखिए यहाँ पर क्या हुआ करता है, यहाँ पर इसमें ये कैथोड हुआ करता है और ये एनोड हुआ करता है, और कैथोड से इलेक्ट्रॉन चल के एनोड की तरफ आते हैं। क्यों आते हैं? क्योंकि एनोड होता है पॉजिटिव। क्या होता है? एनोड होता है पॉजिटिव, और ये क्या होता है? नेगेटिव। आप यदि वोल्टेज को लगातार कम करते जाएंगे, कम करते जाएंगे, कम करते जाएंगे, तो एक ऐसा समय आएगा कि निकलने वाले इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएंगे? नेगेटिव को देख करके वापस लौट जाएंगे। क्या हो जाएंगे? वापस लौट जाएंगे या उसके पास नहीं आएंगे। तो उस विभव को जिसमें कि ये इलेक्ट्रॉन ना आए पाएँ, उसको हम बोलते हैं क्या? निरोधी विभव। अगला क्वेश्चन है, देखिए तापायनिक उत्सर्जन क्या होता है? बहुत ही सिंपल है। ताप से आयनित होकर के जो उत्सर्जन हो जाए उसको बोलते हैं तापायनिक उत्सर्जन। तो कोई आपके पास धातु की पट्टिका है, उस पर आप क्या आन दीजिए, उस पर आप प्रकाश विकिरण को मत आन दीजिए, उसको बल्कि गर्म कीजिए। ओके, इसमें प्रकाश वितरण, अगर प्रकाश वितरण कर देंगे तो भाई साहब हो जाएगा फोटो इलेक्ट्रिक उत्सर्जन।
बट यहाँ पर बात किसकी हो रही है? तापायनिक की। तो आपके पास कोई धातु की पट्टिका है, इसको गर्म करिए। गर्म करने से क्या होंगे? इसके इलेक्ट्रॉनों को क्या मिलेगी? ऊर्जा मिलेगी और ऊर्जा लेकर के वो धातु की सतह के बाहर निकल जाएँगे। तो इस प्रकार के उत्सर्जन को हम क्या बोलते हैं? तापायनिक उत्सर्जन। भाई संघट्ट प्राचल किसे कहते हैं? देखिए मैंने आपको अणु पढ़ाया था कि संघट्ट प्राचल मतलब कि ये होता है एक जहाँ से चला वेग सदिश और ये होता है इसके केंद्र से मिलाने वाली रेखा, है ना, अक्षी, इसकी अक्ष होती है, न्यूक्लियस की नाभिक की अक्ष, इनके बीच का जो गैप होता है इसको हम क्या बोलते हैं? संघट्ट प्राचल। इसको बी से डिनोट करते हैं तो ये संघट्ट प्राचल कहलाता है। छोटी सी परिभाषा है बट इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिए, आएगी तो दो नंबर में ही आएगी। चलिए अगला देखिए, नाभिकीय संलयन क्रिया नाभिकीय विखंडन से किस प्रकार अलग है? भाई बहुत ही सिंपल है। नाभिकीय संलयन में दो नाभिक हल्के हल्के नाभिक जुड़ करके एक बड़े नाभिक का निर्माण करते हैं और जबकि नाभिकीय विखंडन में एक बड़ा नाभिक टूट करके दो नाभिक में टूट जाता है। ओके, तो ये दोनों क्रिया एक दूसरे की क्या है? विपरीत है। उत्सर्जन स्पेक्ट्रम किसे कहते हैं? उत्सर्जन स्पेक्ट्रम क्या होता है? देखिए, अगर आपके पास में किसी परमाणु का <clears throat> परमाणु का इलेक्ट्रॉन उच्च ऊर्जा से निम्न ऊर्जा स्तर में कूदता है, उच्च ऊर्जा से निम्न ऊर्जा स्तर में कूदता है तो क्या करता है? उच्च ऊर्जा से निम्न ऊर्जा स्तर में कूदेगा तो क्या करेगा? वो ऊर्जा मुक्त करेगा। क्या करेगा? ऊर्जा मुक्त करेगा। और ऊर्जा मुक्त करने पर अलग अलग तरंग दैर्ध्य, है ना, कुछ विशेष तरंग दैर्ध्यों की स्पेक्ट्रमी रेखाएँ आपको दिखाई देती हैं स्पेक्ट्रोग्राफ में, तो वो मिलने वाला वो स्पेक्ट्रम जो कहलाता है, क्या कहलाता है? उत्सर्जन स्पेक्ट्रम। समझ गए ना? तो स्पेक्ट्रम कब मिलेगा? जब ऊर्जा निकलेगी। क्या निकलेगी? ऊर्जा। और ऊर्जा कब निकलेगी? जब इलेक्ट्रॉन जो होगा उच्च ऊर्जा स्तर से निम्न ऊर्जा स्तर में कूदेगा। और ऊर्जा उच्च ज़्यादा से, जैसे मान लो यहाँ पे 10 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है और यहाँ पर अगर मान लो 4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है तो 10 से 4 में कूदा है तो 6 छोड़ेगा। अब 6 छोड़ेगा तो 6 के विकिरण निकलेंगे। किस फॉर्म में निकलेंगे? विद्युत चुंबकीय तरंगों के फॉर्म में। किस फॉर्म में? विद्युत चुंबकीय तरंगों के फॉर्म में निकलेंगे। और इन विद्युत चुंबकीय तरंगों को स्पेक्ट्रम देखा जाता है। ओके, इसका स्पेक्ट्रम देखा जाता है जिसे हम क्या कहते हैं? उत्सर्जन स्पेक्ट्रम कहते हैं। बोलिए क्लियर हो गया? चलिए, श्रृंखला अभिक्रिया से क्या मतलब है? देखिए, श्रृंखला अभिक्रिया जब नाभिकीय विखंडन करते हैं, नाभिकीय विखंडन करते हैं तो जब एक बड़े नाभिक में आप न्यूट्रॉन की बमबारी कराते हैं तो बड़े नाभिक में न्यूट्रॉन की बमबारी से तीन छोटे न्यूट्रॉन बनते हैं। आपने नाभिकीय विखंडन की क्रिया देखी होगी, उसमें आता है three times of zero N one, है ना, three times of zero N one ऐसा होता है, three times of zero N one. Zero N one का मतलब क्या होता है? न्यूट्रॉन। क्या होता है? न्यूट्रॉन। मतलब एक न्यूट्रॉन अपने तीन बच्चे पैदा करता है, एक तरीके से समझ लो, है ना। तो अगर आप, और फिर ये जो तीन है, ये तीन जो है, ये अपन में फिर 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 से तीन करेंगे, और ये वाला भी किससे करेगा? तीन करेगा, ये वाला भी किससे करेगा? तीन करेगा। इस प्रकार की एक अनियंत्रित क्रिया प्रारंभ हो जाती है नाभिकीय विखंडन के दौरान, इसको बोलते हैं श्रृंखला अभिक्रिया, क्योंकि न्यूट्रॉन से तीन न्यूट्रॉन, हर न्यूट्रॉन से तीन न्यूट्रॉन, मतलब एक तीन को मतलब अपना तिगुना पैदा करता जाता है। चलिए, विद्युत संबंधी कूलाम का नियम, भाई ये तो मेरे ख्याल से सबसे इजी क्वेश्चन होगा आपकी समझ का, है ना, बहुत ही आराम से, है ना, दो विद्युत आवेशों के बीच में लगने वाला बल वगैरह सब कुछ जानते होंगे। किसी चालक की धारिता से क्या अभिप्राय है जानते होंगे। प्रति एकांक विभव पर, है ना, आवेश संचित किए हुए आवेश की मात्रा को क्या बोलते हैं? धारिता, है ना? क्योंकि फॉर्मूला क्या होता है? C equal to Q upon V. अगर V का मान कर देंगे वन तो C का मान आ जाएगा Q के बराबर। चालक की धारिता को कौन कौन से कारक प्रभावित करते हैं? मैंने बताया था चालक का आकार प्रभावित करता है, है ना? चालक के आस पड़ोस का माध्यम भी प्रभावित करता है। क्लियर हो गया? यस, तो चालक की धारिता को प्रभावित करने वाले कारक देख लीजिए। किसी सेल के आंतरिक प्रतिरोध से क्या समझते हैं? सेल के विद्युत अपघट्य के कारण जो सेल के आयन को जाने में दिक्कत परेशानी होती है, उसके कारण जो सेल में प्रतिरोध जन्म लेता है उसको हम बोलते हैं सेल का आंतरिक प्रतिरोध। इसको प्रभावित करने वाले कारक मैंने कल की क्लास में आपको बताए थे, है ना? दोनों इलेक्ट्रोडों के बीच की दूरी, माध्यम का प्रभाव, ये सब मैंने बताया था। सेल के विद्युत वाहक बल, टर्मिनल विभव और आंतरिक प्रतिरोध में संबंध स्थापित कीजिए। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए small R equal to E upon V और माइनस का कितना वन। इसका डेरिवेशन जरूर कर लीजिए इसको। हाँ हाँ, यहाँ पे क्या आता है?
Are भी आता है।
कैपिटल आर भी आता है, ठीक है ना? यस, तो नोट कर लीजिए इसको। सेल का समीकरण small R equal to E upon V minus one into capital R, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और इसको करके जाइए, ये मैंने करा रखा है आपको। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। यस यस, सेलों के श्रेणीक्रम में किस प्रकार संयोजित किया जाता है? सेलों के श्रेणीक्रम को किस प्रकार संयोजित किया जाता है? बाह्य परिपथ में बहने वाली धारा के लिए व्यंजक स्थापित कीजिए। तो सेलों का श्रेणीक्रम संयोजन मतलब काफी सारे सेल आपने जोड़ रखे हैं, तो मैंने आपको कराया था कि अगर एम सेल आपने जोड़ रखे हैं, है ना, श्रेणी में, तो इस तरीके से इसका जो अपने पास विद्युत वाहक बल बनता है I equal to, है ना, I equal to V by R, तो यहाँ पे कितना हो जाता है एन ई, एन ई, है ना, एन सेल है और प्लस बाहर में एक बड़ा प्रतिरोध जुड़ा रहेगा, तो क्या पता था मैंने, capital R plus L I N R, capital R plus N R, है ना, एन स्मॉल आर, यस बिल्कुल सही, यहाँ पे आएगा स्मॉल आर, हाँ तो यहाँ पे आएगा स्मॉल आर, इस तरीके से। अब इसके बाद देखिए, आप जानते थे कि ये फायदेमंद इसको लेना है, तो आपके पास ये जो बाहर वाला जो होगा अंदर वालों से क्या होगा, ज़्यादा होगा, तो इसको इस तरीके से लिखा करते थे कि अगर आपको इसका फ़ायदा लेना है, है ना, देखिए क्या कह रहा है, बाह्य परिपथ में बहने वाली धारा, वैसे धारा के लिए तो व्यंजक ये हो गया है, तो आप यहीं तक इसको छोड़ करके आ सकते हैं, लाभ की स्थिति ना करें। चलिए अगला देखिए, इसका जस्ट उल्टा दे दिया है, सेलों को समांतर क्रम में किस प्रकार संयोजित किया जाता है, तो इसी का क्वेश्चन जो समांतर क्रम वाला था वही कर दीजिए। बाह्य परिपथ में बहने वाली धारा के लिए व्यंजक स्थापित करना है, यह संयोजन कब लाभप्रद होता है, हाँ तो यहाँ पर बताना पड़ेगा कब लाभप्रद होता था। तो मैंने आपको ये बताया था इस तरीके का डेरिवेशन, ये देखिए सारे आंतरिक बैटरी के साथ आंतरिक बैटरी, बैटरी के साथ आंतरिक प्रतिरोध और सब जुड़ करके बाहर एक रेजिस्टेंस आर से जुड़ जाते हैं, इसका डेरिवेशन कर लीजिए।
ठीक है ना। चलिए अगला, हाइगन का तरंग द्वितीय तरंगिकाओं का सिद्धांत क्या है? तो हाइगन का तरंग सिद्धांत very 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 important है, है ना। तो हाइगन का द्वितीय तरंगिकाओं का सिद्धांत क्या होता है कि जो तरंगे होती हैं वो माध्यम में तरंगाग्र की फॉर्म में आगे बढ़ा करती हैं, जिसमें जो प्राथमिक प्राथमिक तरंगाग्र जो हुआ करता है उसका जो बाहर वाला जो जैकेट होता है वो क्या बन जाता है? द्वितीयक तरंगाग्र बन जाता है। समझ गए ना? हाँ, और ये जो बिंदु होते हैं इनको बोलते हैं तरंगिकाएं। क्या बोलते हैं इनको? तरंगिकाएं। हाँ, तो इसको पढ़ लीजिएगा, इसकी लैंग्वेज थोड़ी टफ है। अवतल दर्पण में फोकस और वक्रता तेज की भी की दूरी के लिए तो भैया F equal to R by two का डेरिवेशन कर दो, वही आराम से है। चलो, पी एन संधि डायोड का अर्ध तरंग दिष्टकारी, सबको पता है कि एक डायोड लगाओ, ओके, एक डायोड लगाने के बाद जो तरंग आती है आधी आएगी, आधी नहीं आएगी, फिर आधी आएगी, आधी नहीं आएगी, फिर आधी आएगी, आधी नहीं आएगी, तो इसको बोलते हैं अपन अर्ध तरंग दिष्टकारी। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन है पीएन डायोड का पूर्ण तरंग दिष्टकारी के रूप में उपयोग का वर्णन। तो आपको पता है दो डायोड लगते हैं, एक डायोड ऊपर लगता है और एक डायोड कहाँ लगता है? नीचे लगता है। ओके, एक डायोड ऊपर एक डायोड नीचे लगा करके हम पूर्ण तरंग दिष्टकारी बना लेते हैं, जिसमें कि तरंग जो होती है पूरे टाइम्स तक उपस्थित हुआ करती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, चौक कुंडली किसे कहते हैं? चौक कुंडली का सिद्धांत बताइए तथा इसके उपयोग लिखिए। हाँ, ये थोड़ा मैं इस पर जाऊँ ज़्यादा बात करूँगा। देखिए चौक कुंडली क्या हुआ करती है। यस, अगर आपके पास कोई ऐसी कुंडली है जो शुद्ध प्रेरकत्व हुआ करता है, जिसमें देखिए आपने पढ़ा है कि जो एवरेज पावर का फार्मूला था वो क्या था, मैं आपके लिए लिख के बता देता हूँ कि एवरेज पावर का फार्मूला क्या हुआ करता था, आपको याद होना चाहिए एवरेज पावर का फार्मूला। यस, तो पी ए वी आपको फार्मूला याद होगा, P A V is equal to होता है कितना, V R M S into I R M S into cos of phi. Okay, P A V equal to V R M S into I R M S into cos phi. अब आपको पता है कि जो शुद्ध प्रेरकत्व होता है उसमें जो वोल्टेज होता है शुद्ध प्रेरकत्व का, वो करंट के साथ कितने डिग्री पर हुआ करता है, 90 डिग्री पर हुआ करता है। ओके, तो शुद्ध प्रेरकत्व में वोल्टेज जो होता है करंट के साथ 90 डिग्री पर होता है। तो चौक कुंडली में आप यदि शुद्ध प्रेरकत्व ले लेते हैं, ओके, तो वोल्टेज और करंट के बीच का कोण कितने डिग्री हो जाएगा, 90 डिग्री। तो इस तरीके से एवरेज पावर कितनी आ जाएगी, ये जो भी होगा वी होगा आई होगा, तो वी आर एम एस और I R M S तो बने रहेंगे, और कॉस कितने डिग्री हो जाएगा 90, और कॉस 90 का मान कितना होता है, जीरो होता है। तो इस तरीके से एवरेज पावर की वैल्यू कितनी हो गई, जीरो हो गई।
सर शुद्ध धारिता लगाएँगे तब भी।
<clears throat> हाँ नहीं बेटा, चौक कुंडली की बात हो रही, कुंडली में धारता नहीं लगा सकते हो आप, कुंडली में केवल आपको प्रेरकत्व लगाने की इजाजत है, है ना। तो आप वैसे बात सही है आपकी कि शुद्ध धारिता में भी जो पावर जाएगी वो कितनी होगी, जीरो होगी, बिल्कुल सही बात है। परंतु यहाँ पर कुंडली की बात हो रही है तो आपको केवल क्या लगाना है, कुंडली ही लगाना है, और यहाँ पर एवरेज पावर की वैल्यू कितनी हो जाती है, जीरो होती है। तो इस कंसेप्ट पर जो कुंडली बनाई जाती है इसको हम क्या बोलते हैं, चौक कुंडली, इसको हम बोलते हैं चौक कुंडली। चलिए चलिए, कल ही बताया था मैंने कि ट्रांसफार्मर में ऊर्जा हानि किन किन कारणों से होती है। तो ट्रांसफार्मर में जो ऊर्जा हानि होती है उसमें जो मुख्य है, नंबर वन मैंने बताया था आपको शैथिल्य हानि। कौन सी बताई थी? शैथिल्य हानि। तो क्यों होती है शैथिल्य हानि? फ्लक्स पहले दाएँ से बाएँ जाता है, फिर बाएँ से बाएँ से दाएँ आता है, तो लगातार फ्लक्स के परिवर्तन के कारण जो हानि होती है उसको शैथिल्य हानि कहते हैं। इसको कम करने के लिए आप किसका यूज़ कर सकते हैं? ऐसे मटेरियल का यूज़ कर सकते हैं जिसकी परमिबिलिटी यानी कि चुंबकशीलता क्या हो, ज़्यादा हो, जैसे कि सॉफ्ट आयरन, जैसे कि सॉफ्ट आयरन। दूसरा जो हानि होती है उसको हम बोलते हैं ताम्र ह्रास। क्या बोलते हैं? ताम्र ह्रास। तो भाई ये ताम्र ह्रास क्यों होता है? ये जो अपने पास ट्रांसफार्मर हुआ करता है उसमें ये जो कॉइल हुआ करती है वो किसकी बनी होती है? तांबे की बना होती है। और आपको पता है कि यहाँ से करंट जाया करती है, तो करंट जाएगी तो क्या डेवलप होगी? हीट। क्या डेवलप होगी? हीट। तो हीट के कारण जो ह्रास होता है, जो ट्रांसफार्मर गर्म होता है, उसको हम बोलते हैं ताम्र ह्रास। तीसरा ह्रास हम देखते हैं जो आपको मैंने बताया था कि ट्रांसफार्मर का जो मटेरियल होता है उसके अंदर फ्लक्स रोटेट होने के कारण जो फ्लक्स हुआ करता है यहीं पर छोटे-छोटे सेगमेंट में विद्युत वाहक बल जनरेट कर लेता है, जिसके कारण करंट बन जाती है। इन रोटेटिंग करंट को, इन घूमने वाली धाराओं को बोलते हैं भंवर धाराएँ। क्या बोलते हैं?
बाबर धारा।
भंवर धाराएँ। और इनको कम करने के लिए क्या करना पड़ता है? कोर को आपको क्या करना पड़ता है? पटलित करना पड़ता है। तो ये कल भी मैंने बताया था कि इनके लिए आपको कोर को क्या करना पड़ेगा? पटलित करना पड़ेगा। चलिए, व्यतिकरण की आवश्यक शर्तों को लिखिए। व्यतिकरण के लिए क्या होना चाहिए? नंबर वन, आपका जो स्रोत होना चाहिए वो कला संबद्ध होने चाहिए, है ना, उनकी फ्रिक्वेंसी एक ही होनी चाहिए, उनमें आयाम लगभग बराबर होने चाहिए, ठीक है ना, उनमें जो कालांतर होना चाहिए तो शून्य होना चाहिए या तो उनमें एक फिक्स कालांतर होना चाहिए, है ना।
आयाम कला नहीं है।
तो ये व्यतिकरण की आवश्यक शर्तें हैं, ठीक है ना। किसी प्रिज्म के पदार्थ के लिए अपवर्तनांक के लिए सूत्र स्थापित कीजिए। तो कल मैंने जो सूत्र बताया था आपको कल की क्लास में, जो बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला था, mu equal to sine of A plus delta M by two upon sine of A by two. तो मेरी जो ऑप्टिक्स की प्लेलिस्ट है जो है ना, काफ़ी एक महीने करीब चलाया था हमने, उसमें पूरे डेरिवेशन आपको करे हुए हैं, उसमें से जा करके ये आप नोट कर लीजिए। डन। तो किसी प्रिज्म के पदार्थ के अपवर्तनांक हेतु सूत्र वहाँ से आप कर लीजिएगा। तो ये आपका सेट बी जो है कंप्लीट हो गया। सुपर फास्ट स्पीड में हमने सेट बी जो है अपना पूरा पूरा यहाँ से कंप्लीट कर लिया है। डन। चलिए तो दूसरा पेपर स्टार्ट करते हैं। प्रादर्श प्रश्न पर सेट ए है कक्षा बारहवीं का दूसरा पेपर अब हम स्टार्ट करेंगे। ओके, इसके पहले हमने एक पेपर कर लिया है, तो ये तो इंस्ट्रक्शन आपको दिए रहेंगे, आप पढ़ लेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। एक कूलाम में इलेक्ट्रॉनों की संख्या सबको लगभग याद हो चुका होगा, six point two five into ten की पावर एटीन हुआ करते हैं। विशिष्ट प्रतिरोध का मात्रक आप जानते होंगे ओम मीटर। क्या होता है? ओम मीटर होता है, विशिष्ट प्रतिरोध का मात्रक होता है। एक गतिमान आवेश उत्पन्न करता है, तो भाई गतिमान आवेश जो होता है क्या उत्पन्न करता है? विद्युत और चुंबकीय क्षेत्र दोनों ही उत्पन्न किया करता है, ठीक ना। बताया था ना मैंने, गतिमान आवेश विद्युत और चुंबकीय क्षेत्र दोनों उत्पन्न करता है, मगर स्थिर आवेश क्या उत्पन्न करता है? केवल विद्युत क्षेत्र उत्पन्न करता है, ठीक ना। विद्युत चुंबकीय प्रेरण की खोज किसने की थी बताइए? फैराडे ने और ऑर्स्टेड ने, तो सबको याद होगा। आंसर क्या है? फैराडे ने। विद्युत चुंबकीय तरंगों के आविष्कारक कौन है? क्लर्क मैक्सवेल है आविष्कारक। शुद्ध जल के लिए अपवर्तनांक कितना होता है? याद कर लीजिए 1.33। शुद्ध जल का अपवर्तनांक कितना होता है?
थ्री थ्री सबसे ज़्यादा हीरे का होता है कितना होता है? टू पॉइंट सिक्स टू कितना होता है हीरे का? टू पॉइंट सिक्स टू तरंग सदिश को व्यक्त किया जाता है। तरंग, अरे भैया, तरंग सदिश को व्यक्त किया जाता है। एक्चुअली ये जो होता है इसको बोलते हैं propagation constant propagation constant actually ये है संचरण नियतांक। क्या है बेटा?
संचरण नियतांक
संचरण नियतांक। तो संचरण नियतांक की वैल्यू याद कर लो, k equal to two pi by lambda k equal to two pi by lambda उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है एलेवेंथ क्लास में आता था k equal to two pi by lambda है ना? जो तरंग का सदिश हुआ करता था, उसमें इस्तेमाल होता था। ठीक है ना? उसमें इस्तेमाल हुआ करता था। ये मैं लिख देता हूँ आपके सामने तरंग सदिश का समीकरण। Y is equal to A sine omega t plus minus k x plus minus k x तो वहाँ पे इस्तेमाल हुआ करता था, यहाँ पर तो पता नहीं क्यों आ गया है। चलिए कोई बात नहीं। <clears throat> चलिए, अगला देखते हैं भाई, विद्युत धारा कैसी राशि? भाई दुनिया जानती है विद्युत धारा अदिश राशि है। ओके, स्केलर क्वांटिटी है, क्योंकि इसमें दिशा होती है, मगर बीजगणितीय योग का नाम, नियम का पालन ये नहीं करती है। सॉरी, बीजगणितीय का पालन करती है, सदिश योग का पालन नहीं करती, सदिश योग का पालन नहीं करती। जबकि जो धारा होती है वो जबकि जो सदिश राशियाँ होती हैं वो किसका पालन करती हैं? सदिश योग का। और ये जो विद्युत धारा होती है वो किस योग का पालन करती है? अदिश योग का। इस इसलिए ये अदिश योग है।
पता कैसे लगाएँगे?
भाई बिल्कुल पता ही है ना आपको आपको तो पता है दो एम्पियर और दो एम्पियर कितना होता है, चार एम्पियर होता है कि नहीं होता है? बोलिए हाँ है ना। मगर सदिश के केस में दो और दो का योग चार नहीं होता है, सदिश के केस में ये वाला फॉर्म लगता है, A square plus B square plus two A B cos theta, याद आया? तो सदिश में आपने ये वाला फार्मूला लगाना पड़ता है, बट अदिश में आपके पास दो और दो कितना होता है? चार। तो आप दसवीं क्लास तक जो जोड़ते थे वो अदिश योग था, ठीक है ना। फिर जब से आपने बल पढ़ा, बल के पढ़ने पे के बाद आपने जो जोड़ा है वो कौन सा योग है? सदिश योग है। विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव की खोज किसने की थी? ओर्स्टेड ने। प्रेरकत्व का विमी सूत्र बता दो भाई, तो प्रेरकत्व का विमी सूत्र ये देखिए लिख लिए, याद कर लीजिए, एम एल टू टी की पावर माइनस टू ए की पावर माइनस टू, ठीक है ना। तो ये होता है प्रेरकत्व का विमी सूत्र, खुद भी बना सकते हैं आप प्रेरकत्व का विमी सूत्र। विद्युत चुंबकीय तरंगे किस प्रकार की होती है? अनुप्रस्थ तरंगे होती हैं। जल में वायु का बुलबुला कल ही पढ़ाया था मैंने, उत्तल की अवतल, अवतल याद हो गया होगा आप तो, है ना। इलेक्ट्रॉन का विराम द्रव्यमान कितना होता है भाई साहब? इलेक्ट्रॉन का विराम द्रव्यमान है ना 9.1 point one into ten की पावर माइनस थर्टी वन। और यही कह दे कि फोटॉन का विराम द्रव्यमान कितना होता है तो जीरो। फोटॉन का विराम द्रव्यमान कितना होता है? जीरो। यस, हाइड्रोजन परमाणु की एनवी स्थिर कक्षा में इलेक्ट्रॉनों की ऊर्जा कितनी होती है? ई एन इक्वल टू बेटा याद कर लो, E N equal to minus का थर्टीन पॉइंट सिक्स अपॉन एन का square, minus thirteen point six upon N का स्क्वायर। ये बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है, minus thirteen point six upon N का स्क्वायर इलेक्ट्रॉन वोल्ट।
लगता गलत एन
क्या? Minus thirteen point six upon N square और साथ में इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है। चलिए, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, तो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है भाई साहब? चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता जो दिए गए हैं उसमें से वेबर प्रति मीटर स्क्वायर, एक मिनट एक मिनट, तो वेबर पर मीटर स्क्वायर भी तो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता होती है, है ना भाई, वेबर पर मीटर स्क्वायर भी चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता होती है, ठीक है ना। अब रुक जाओ, देखो चुंबकीय क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, भाई ये तो क्वेश्चन ही गलत बोल दिया इसने कि चुंबकीय क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता दोनों एक ही चीज होती है, क्योंकि चुंबकीय क्षेत्र क्या है, वो तो जगह का नाम है ना, वो कोई क्वांटिटी तो है नहीं। तो अगर आप आदमी कहता है कि चुंबकीय क्षेत्र क्या है तो वो भी यही देखेगा। तो चलो को, कोई दिक्कत नहीं है, आप इसमें दोनों में किसी को भी लगा सकते हो, चाहे तो आप ये लगा दो, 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 दोनों एक ही बात है। द्रव्य तरंगे, द्रव्य तरंगों की खोज किसने करी? भाई साहब द्रव्य तरंगों की खोज मैक्सवेल ने नहीं की थी, डी ब्रॉगली ने बताई थी। द्रव्य तरंगों के बारे में किसने बताया था? डी ब्रॉगली ने। ओके, लाल रंग का प्रकाश जो हुआ करता है, लाल रंग का प्रकाश होता है कांच में अधिकतम चाल लाल रंग के प्रकाश की हुआ करती है। ओके, लाल रंग के प्रकाश की कांच में क्या होती है? अधिकतम चाल होती है। चलिए अगला देखिए, फोटोन का संवेग कितना होता है? फोटोन का संवेग, संवेग बताना है, फोटोन का संवेग बताना है, तो फोटोन का संवेग होता है एच अपॉन लैम्डा। क्यों? क्योंकि लैम्डा इक्वल टू होता है H upon P, lambda equal to H upon P, तो पी इक्वल टू कितना हो जाएगा? एच अपॉन लैम्डा। ये हो गया फोटोन का संवेग। फोटोन की आवृत्ति और इलेक्ट्रॉन की खोज तो पता चल गया आपको जे जे थॉम्सन, तो फोटोन की आवृत्ति कितनी हो जाएगी? पी सी अपॉन एच। कितनी हो जाएगी? P C upon H. Photon की आवृत्ति इक्वल टू कितनी हो जाएगी? पी सी अपॉन एच। देखिए यहीं से आ जाएगा, कोई डरने वाली बात नहीं है। देखिए यहाँ से देखिए लैम्डा इक्वल टू कितना आ गया? H upon P. Lambda equal to कितना आ गया? H upon P. Okay, lambda equal to H upon P आ चुका है। अब आपके पास में आपको पता है कि सी इक्वल टू होता है कितना? Nu lambda. C equal to कितना होता है? Nu lambda. तो लैम्डा इक्वल टू कितना आ जाएगा? C upon nu, C upon nu. तो लैम्डा की जगह सी अपॉन न्यू रख दीजिए और यहाँ पे कितना आ गया? एच अपॉन पी। अब अगर आप न्यू को ऊपर ले जाते हैं तो देखिए ऊपर आएगा पी सी अपॉन कितना? एच। तो ये बन गया पी सी बाई एच, ठीक है ना। तो थोड़े बहुत इधर उधर की मेहनत कर लीजिएगा अगर क्वेश्चन आता है तो। चलिए अगला क्वेश्चन नंबर चार, चुंबकीय क्षेत्र में गतिशील आवेशित कण पर लगने वाला बल क्या कहलाता है? लॉरेंज बल कहलाता है। स्वप्रेरकत्व का मात्रक कितना होता है? हेनरी होता है। कोहरे में संकेत के लिए कौन सी किरणों का उपयोग किया जाता है? अवरक्त किरणों का। परमाणु की निम्न कक्षा में गतिज ऊर्जा अधिक होती है या उच्च कक्षा में? देखिए भाई, निम्न कक्षा में अगर आप जैसे जैसे बाहर जाते जाओगे, जैसे जैसे बाहर जाते जाओगे, इलेक्ट्रॉन का वेग क्या होता जाता है? कम होता जाता है, और अंदर इलेक्ट्रॉन का वेग क्या होता है? ज्यादा। बिल्कुल सैटेलाइट के जैसे अंदर गतिज ऊर्जा ज्यादा होती है और बाहर गतिज ऊर्जा कम होती है। समझ में आ गया ना। और स्थितिज ऊर्जा की बात की जाए तो अंदर स्थितिज ऊर्जा कम होती है और बाहर क्या होती है? ज्यादा होती है। ओके, और अधिकतम स्थितिज ऊर्जा कितनी होती है? जीरो। क्या होती है? अनंत पर। किस पे होती है? अनंत पे। याद रखिएगा इन चीजों को। पी प्रकार का चालक प्राप्त करने के लिए कौन सा परमाणु मिलाते हैं? भाई साहब अगर पी प्रकार है मतलब पी टाइप है, तो पी टाइप में आपको त्रिसंयोजी परमाणु मिलाना पड़ेगा। और नॉट एंड गेट कैसे हैं? तो और नॉट और एंड जो है बेसिक गेट है। बेसिक यानी कि मूलभूत गेट है। कैसे गेट है? मूलभूत गेट है। और यदि आपसे यही पूछ लिया जाए कि नैंड गेट और नॉर गेट कैसे गेट हैं, तो इनको सार्वत्रिक बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सार्वत्रिक गेट बोलते हैं। अशुद्धि रहित अर्धचालक को किस प्रकार का अर्धचालक बोलते हैं? इनको शुद्ध अर्धचालक या निज अर्धचालक बोलते हैं। आवेश का क्वांटीकरण किसको कहते हैं? आप लोग पढ़ा चुका हूं। क्यू इक्वल टू कितना?
एनी, है ना। आवेश संरक्षण का नियम, आवेश को ना तो उत्पन्न किया जा सकता है ना तो नष्ट किया जा सकता है, इसको केवल एक बॉडी से दूसरे बॉडी में ट्रांसफर किया जाता है, स्थानांतरित किया जा सकता है, ये भी आपको मैंने बताया था। चलिए, विद्युत धारा को परिभाषित कीजिए और इसका सूत्र लिखना आपको, एक सेकंड भाई थोड़ा सा क्लियर हो। हाँ, विद्युत धारा को परिभाषित कीजिए तो भाई आवेश में प्रवाह की, आवेश प्रवाह की दर को क्या बोलते हैं? विद्युत धारा। इसका सूत्र I इक्वल टू होता है कितना? Q upon T. So simple. अनुगमन वेग किसे कहते हैं? तो यदि विद्युत क्षेत्र लगाए जाने पर जिस निश्चित वेग के साथ इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वह निगेटिव से प्लस टर्मिनल की ओर मूव करते हैं, है ना, उसको कहते हैं अनुगमन वेग, है ना। अनुगमन वेग जो होता है एक औसत वेग हुआ करता है, क्योंकि इसको सारे इलेक्ट्रॉनों को अलग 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 करके औसत के रूप में निकाला जाता है। चुंबकीय क्षेत्र से क्या अभिप्राय है? वह स्थान या वह रीजन जहां तक किसी चुंबक का चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय बल महसूस किया जा सकता है, है ना, उसे बोलते हैं हम चुंबकीय क्षेत्र। चुंबकीय रेखाओं के कोई दो गुण, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये जो होती हैं कभी एक दूसरे को काटती नहीं है, और जहां पर चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं, बल रेखाएं घनी होती हैं वहां पर क्षेत्र ज्यादा होता है, और जहां पर ये फैली होती है वहां पर चुंबकीय क्षेत्र कम होता है। चुंबकीय फ्लक्स किसे कहते हैं? किसी चालक से लंबवत गुजरने वाली चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या को चुंबकीय फ्लक्स बोलते हैं। फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम आप जानते हैं कि विद्युत धारा की दिशा बताने के लिए कौन सी विद्युत धारा, कौन सी प्रेरित विद्युत धारा की दिशा बताने के लिए फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम। परावर्तन का नियम, बच्चों वाला क्वेश्चन, नियमित और अनियमित परावर्तन से आप क्या समझते हैं? अगर कोई परावर्तन चिकनी सतह के द्वारा हो रहा है तो इसको बोलते हैं नियमित, और अगर कोई परावर्तन खुरदुरी सतह के द्वारा हो रहा है तो इसको बोलते हैं अनियमित परावर्तन। नियमित परावर्तन में टकराने के बाद जो रेज होती हैं वो पैरेलल होती हैं, यानी समांतर होती हैं, अनियमित परावर्तन में समांतर नहीं होती हैं। फोटॉन को परिभाषित कीजिए भाई, ऊर्जा का बंडल जो प्रकाश लेकर के आता है, प्रकाश किरण में ऊर्जा के पैकेट को क्या बोलते हैं? फोटॉन कहते हैं। इनका स्थायी मास जीरो होता है, ठीक है ना। वो प्रकाश वोल्टिक सेल का नामांकित चित्र, भाई ये बुक से देख करके बना लीजिएगा एक बार, प्रकाश वोल्टिक सेल का नामांकित चित्र। परमाणु के नाभिकीय मॉडल की खोज किसने की थी? भाई जेम्स रदरफोर्ड ने की थी। उनके द्वारा किए गए प्रयोग का एक्सपेरिमेंट का नाम गोल्ड फॉइल एक्सपेरिमेंट, स्वर्ण पत्र एक्सपेरिमेंट था। परमाणु का उत्तेजन विभव क्या कहलाता है? ओके, उत्तेजन विभव, एक्साइटिंग पोटेंशियल, एक मिनट, परमाणु का होगा कि इलेक्ट्रॉन का होगा परमाणु का उत्तेजन विभव? ठीक है, इस चीज को आप लोग प्लीज देखिए, ये ये क्वेश्चन क्या है इसको आप देखिए और मेरे को बताइए कि परमाणु का उत्तेजन विभव क्या है, एक्साइटिंग पोटेंशियल क्या है, इसको देख करके थोड़ा मेरे को छत्रपाल और इसका प्लीज आप मेरे को इस फोटो भेजिएगा, मैं इसको नेक्स्ट क्लास में एक्सप्लेन करूंगा, ठीक ना। परमाणु का उत्तेजन विभव। चलिए अगला क्वेश्चन है, नाभिक किसे कहते हैं? तो परमाणु के सेंट्रल पार्ट को नाभिक कहते हैं, ठीक है ना।
ये होगा कि जब वहाँ पे इलेक्ट्रॉन होगा, किसी परमाणु को दी गई वह ऊर्जा जिससे वह आयन
ये एक्चुअली मेरे ख्याल से आयनन विभव होगा।
यस सर।
हाँ, ये आयनन विभव होना चाहिए, उत्तेजन विभव मेरे ख्याल से आयनन विभव होगा। हाँ
को दिया।
गया जिससे वह इलेक्ट्रॉन समतल स्थिति में आ जाता है।
हाँ बिल्कुल सही बात है। एग्जैक्टली एग्जैक्टली बिल्कुल सही बात है। परमा, परमाणु का और वो वैसे परमाणु का आयनन भी परमाणु का भी आयनन विभव कह सकते हो क्योंकि आयनित तो परमाणु ही होगा है ना? तो बिल्कुल सही बात है। वो भी बहुत देखो भाई जो ऊर्जा होती है इलेक्ट्रॉन की किस फॉर्म में होती है? U equal to E into V electron volt. तो आपको अगर इसको एक निश्चित विभव के अंदर रखोगे तो अगर इसको एक निश्चित विभव दोगे तो इसकी ऊर्जा बहुत बढ़ जाएगी और ये अपने परमाणु को छोड़ करके बाहर निकल जाएगा। तो वो वोल्टेज, वो विभव जिस पर वो अपने परमाणु को छोड़ करके बाहर निकल जाता है, उसको हम क्या बोलते होंगे? उसका आयनन विभव, ये बोलते होंगे। इसको चेक कर लीजिएगा एक बार। तो नाभिक किसे कहते हैं ये मैंने बता दिया। रेडियो एक्टिव विकिरण कितने प्रकार के होते हैं? ओके, अल्फा, बीटा, गामा, तीन प्रकार के रेडियो एक्टिव विकिरण हुआ करते हैं। देख लीजिएगा। विद्युत फ्लक्स से क्या अभिप्राय है? किसी विद्युत, किसी चालक के लंबवत गुजरने वाली विद्युत बल रेखाओं की संख्या को हम क्या बोलते हैं? विद्युत फ्लक्स। इसका एसआई मात्रक तो आप जानते हैं, phi is equal to E dot D S. क्या होता है? ई डॉट डी एस। तो ई क्या होता है? न्यूटन पर कुलाम, और डी एस होता है मीटर का स्क्वायर। तो इसकी जो इकाई होती है न्यूटन पर कुलाम मीटर का स्क्वायर। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता से आप क्या क्या तात्पर्य है? यस, किसी एकांक आवेश पर लगने वाले बल की मात्रा को आप विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। E is equal to F by Q, E is equal to F by Q, इसका मात्रक न्यूटन प्रति कुलाम, और विमी सूत्र तो भाई आप लोग निकाल ही लीजिएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है देखिए, अगला क्वेश्चन, हाँ, ओम का नियम क्या है? ओम का नियम, यदि किसी चालक की फिजिकल यानी कि उसकी कौन सी भौतिक परिस्थितियों को ना बदला जाए तो उस पर चालक के अक्रॉस सिरों के मध्य लगाया गया विभवांतर जो होता है उसमें बहने वाली धारा के समानुपाती होता है।
भौतिक।
इसकी सीमाएं लिख दीजिएगा, चालक के साथ तोड़ ना करो, टेम्परेचर बदलो ना। अनुगमन वेग तथा धारा घनत्व में संबंध स्थापित किए, I equal to N E A V D. फिर इसके बाद ए को नीचे लेके आना है, आई अपॉन ए बन जाएगा, that is equal to N E V D. और आई अपॉन ए क्या होता है? धारा घनत्व, जिसको हम जे बोलते हैं, J equal to N E V D. चालक के प्रतिरोध एवं विशिष्ट प्रतिरोध में तुलना कीजिए। चालक का प्रतिरोध जो होता है वो बाह्य गुण होता है, चालक का विशिष्ट प्रतिरोध जो होता है आंतरिक गुण होता है। चालक का प्रतिरोध जो होता है लंबाई क्षेत्रफल में परिवर्तन के साथ बदलता है, मगर ये मटेरियल पर डिपेंड करता है, पदार्थ पर डिपेंड करता है, इसको कोई बदलने से नहीं कर सकते आप। व्हीटस्टोन सेतु का सिद्धांत बनाते हुए इसके संतुलन के लिए सूत्र निर्मित करिए। Very important question, P upon Q equal to R upon S का फॉर्मूला डेवलप कर दीजिए, ठीक है।
P upon Q equal to R.
हाइगेन का तरंग सिद्धांत क्या है? तो एक बार फिर से आ चुका है हाइगेन का तरंग सिद्धांत, जो कणिका सिद्धांत हाइगेन ने बताया था, कणिका नहीं तरंग सिद्धांत जो आपने बताया था कि माध्यम में जो तरंगे होती हैं वो तरंगाग्र के रूप में आगे बढ़ा करती हैं और इनको क्या बोलते हैं, इनके इस पॉइंट को तरंगिकाएं बोलते हैं। और जो द्वितीय तरंगाग्र होता है वो समान कला में कंपन करते हुए प्राथमिक तरंगाग्र होते हैं, उनका क्या होता है, एनवेलप होता है। यस, तो इसको पढ़ लीजिएगा, ये मेरे को इंपॉर्टेंट लग रहा है। और एक चीज़ मैं आपको बताऊं, अगर आप इसको नहीं पढ़ के जाएंगे तो इसकी थ्योरी आप खुद से नहीं लिख पाएंगे, इसको थोड़ा सा लिखना कठिन होता है क्योंकि ये बिल्कुल नया टाइप का कंसेप्ट है। शुद्ध वर्णक्रम स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए आवश्यक शर्तें, शुद्ध वर्णक्रम स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए आवश्यक शर्तें, प्रकाश आपके पास श्वेत होना चाहिए, प्रिज्म उपलब्ध होना चाहिए, तो कुछ शर्तें होंगी, इसको इसको देख लीजिएगा।
एन और पी प्रकार के अर्धचालकों को तो भाई एन प्रकार का अर्धचालक मतलब कि पंच संयोजीय शुद्धि, पी प्रकार का अर्धचालक मतलब त्रिसंयोजीय शुद्धि, दोनों को मिला दीजिए, है ना। शुद्ध अर्धचालक में तो आपको मिल जाएगा एन प्रकार का और पी प्रकार का। और इसमें एक में बहुसंख्यक आवेशवाहक, एन में क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन होते हैं, और बहुसंख्यक आवेशवाहक पी में क्या हुआ करते हैं, होल हुआ करते हैं। तो इसको इस तरीके से आप लिख करके आ जाइएगा।
सर हाइगन का तरंग सिद्धांत और द्वितीयक तरंगिकाओं का सिद्धांत अलग।
नहीं नहीं, एक ही है बेटा, वो उसी में आता है, द्वितीयक द्वितीयक तरंग उसी में आता है, हाइगेन के हाइगेन के सिद्धांत में ही द्वितीयक तरंग आता है बेटा। द्वितीयक तरंग बनती तभी तो तरंगें आगे बढ़ती है ना, ठीक है।
सर अलग है सर।
सर वो वाला सिद्धांत जिस उन्होंने कि संपूर्ण
कैसे अलग हो गया?
सर द्वितीयक तरंग में वो अलग बताता है सर कि मतलब जब जो मतलब दूसरे वाला मतलब और सर तरंग सिद्धांत में सिर्फ ये बताता है कि उत्पन्न कैसे होती है।
में ईथर व्याप्त है और प्रकाश के वेग से गति करती है। ये वाला सिद्धांत
और द्वितीयक तरंग
एक मिनट देना, हाइगन का तरंग सिद्धांत पढ़ दिया जाए।
अलग है सर।
एक मिनट बेटा, पढ़ के बता रहा हूं मैं हाइगन का तरंग सिद्धांत क्या है।
ये सिद्धांत है और द्वितीयक पीछे है।
यस सर।
अच्छा
यस सर अलग है सर जितना मेरे को याद।
चलो, तो देखो यहाँ पर हाइगन का तरंग सिद्धांत एक बार मैं पढ़ देता हूँ। तो दो सिद्धांत हाइगन ने बताए हैं, एक बताया है प्रथम और दूसरा बताया द्वितीय। तो हाइगन का जो पहला सिद्धांत है वो क्या कहता है, प्रथम तरंग का सिद्धांत। तो 1678 में हॉलैंड के वैज्ञानिक क्रिश्चियन हाइगन ने प्रकाश संचरण से संबंधित तरंग का सिद्धांत का प्रतिपादन किया, जो निम्न प्रकार है। नंबर वन है, समस्त ब्रह्मांड में एक काल्पनिक माध्यम ईथर व्याप्त है। ये तो पूरे तरीके से फर्जी था कि ईथर वीथर उसने दे दिया था, है ना, जो कि एक भारहीन समांगी होता है और इसका घनत्व कम होता है, प्रत्यास्था बहुत ही अधिक हुआ करती है, है ना। <clears throat> जब किसी स्रोत से प्रकाश की ऊर्जा निकलती है तो ईथर में तरंगें उत्पन्न हो जाती हैं। इस प्रकार तरंगों द्वारा प्रकाश का संचरण हुआ करता है। मतलब कोई स्रोत है उसके तरंगें निकलेंगी तो ईथर में प्रकाश का संचरण हुआ करता है। ये तरंगें सभी दिशा में अधिकाधिक थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकंड की चाल से चला करती हैं। हर दिशा में थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकंड की चाल से चला करती हैं। विभिन्न रंगों का, विभिन्न रंगों की तरंग दैर्ध्य में अंतर के कारण विभिन्न रंगों का आभास, अच्छा विभिन्न रंगों का आभास उनकी तरंग दैर्ध्य में अंतर के कारण हुआ करता है। मतलब अलग अलग रंग की तरंग दैर्ध्य अलग अलग होती हैं, इसलिए उनके कलर अलग अलग होते हैं। प्रारंभ में प्रकाश की अनुदैर्ध्य तरंग माना गया, परंतु बाद में ध्रुवण की व्याख्या के बाद उसे अनुप्रस्थ माना गया। तो ये था इसका पहला समीकरण, पहला पहला जो सिद्धांत था, है ना, जिसमें इसने केवल प्रकाश की तरंग के बारे में बताया था। अब देखिए इसका दूसरा सिद्धांत जो है वो तरंग चलती कैसी है। दूसरा जो था कणिका सिद्धांत जो मैंने आपको बताया था कि अगर आपके पास में यहाँ पर पहला कोई स्रोत है, ओके, तो स्रोत यदि ये कोई कंपन करेगा तो यहाँ से तरंग भेजेगा। अब ये तरंग भेजने से द्वितीयक स्रोत स्टार्ट हो जाएगा यहाँ से कंपन करना, और जब ये कंपन करेगा तो यहाँ पर इसका वाइब्रेशन पहुंचेगा। इसी तरीके से यहाँ पर भी जो स्रोत है उसका वाइब्रेशन यहाँ पे भी पहुंचेगा। ये जो कण है और ये जो कण है ये समान कला में कंपन कर रहे हैं, और समान कला में कंपन करते हुए कणों को जोड़ करके जो तरंगाग्र मिलता है उसे हम क्या बोलते हैं? द्वितीयक तरंगाग्र। और इस तरीके से तरंगाग्र आगे बढ़ता जाता है और तरंगाग्र के लंबवत दिशा में क्या चलती है? किरण। क्या चलती है?
किरण।
किरण चलती है। तरंगाग्र के लंबवत दिशा में क्या चलती है? किरण। ठीक है, तो इस तरीके से जो आपके पास में तरंग होती हैं वो तरंगाग्र के फॉर्म में चला करती हैं। मैं एक बार पढ़ देता हूँ। हाइगेन का द्वितीयक तरंग सिद्धांत, प्राथमिक तरंगाग्र प्रत्येक, प्राथमिक तरंगाग्र का प्रत्येक बिंदु, मान लीजिए प्राथमिक तरंगाग्र है, इसका जो प्रत्येक बिंदु है, ये सारे के सारे क्या हैं? इसके प्राथमिक तरंगाग्र के प्रत्येक बिंदु हैं। प्राथमिक तरंगाग्र का जो प्रत्येक बिंदु है, एक बिंदु स्रोत के जैसे कार्य करेगा। ये सारे के सारे किसके जैसे काम करेंगे? एक बिंदु स्रोत के जैसे कार्य करेंगे और ये खुद अपना अपना डिस्टर्बेंस भेजेंगे, ये अपना अपना डिस्टर्बेंस भेजेंगे, है ना, जिससे नई तरंगे उत्पन्न होती हैं, जिससे नई तरंगे उत्पन्न होती हैं। इन तरंगों को द्वितीयक तरंगिकाएँ कहते हैं। यस, ये देखिए, ये जो तरंगे उत्पन्न हो गई हैं, है ना, यहाँ एक मिनट, ये प्राथमिक तरंगाग्र का प्रत्येक बिंदु एक बिंदु स्रोत की तरह कार्य करता है, जिससे नई तरंगे उत्पन्न होती हैं। इन तरंगों को द्वितीयक तरंगिकाएँ कहती हैं। किसी क्षण पर इन द्वितीयक तरंगिकाओं के बाहर की ओर खींचा गया एनवेलप उभयनिष्ठ, उभय एनवेलप जो है उस क्षण पर नए तरंगाग्र को प्रदर्शित करता है। बिल्कुल वही बात की जा रही है कि यहाँ पर जो आपका एनवेलप आएगा वो क्या कहलाएगा? वो कहलाएगा द्वितीयक तरंगाग्र। ये कहलाएगा द्वितीयक तरंगाग्र। और ये जो अंदर जो डिस्टरबेंस हो रहा है इनको बोलते हैं, इसको बोलते हैं क्या? तरंगिकाएँ। क्या बोलते हैं इसको? तरंगिकाएँ। चलिए, तो ये हो गया आपका दूसरा नियम। तो मुख्य नियम जो है वो संचरण को लेकर के है। दूसरा जो नियम है वो संचरण को लेकर के है। और पहला नियम में उसने बताया है कि एक माध्यम ईथर होता है, वो प्रत्यास्थ होता है, सममांगी होता है। तो पहले नियम में उसमें कुछ खास नहीं बताया गया है। तो द्वितीयक तरंगिकाओं का सिद्धांत ही मुख्य सिद्धांत है, इसको याद रखिएगा। जो द्वितीयक सिद्धांत है वही मुख्य सिद्धांत है। पीएन डायोड में धारा का प्रवाह अग्र अभिनति के रूप में समझाइए। तो भैया अग्र अभिनति के रूप में मैंने आपको बताया था कि जब पीएन जंक्शन में आप अग्र अभिनति बनाते हैं तो फॉरवर्ड बाइस यानी कि अवक्षय परत बहुत कम हो जाती है और एक निश्चित वोल्टेज जिसको 0.3 वोल्ट होता है, है ना, और उसके बाद सिलिकॉन के लिए 0.7, जर्मेनियम के लिए 0.3, उसके बाद धारा एकदम से बढ़ जाती है और डायोड जो होता है वो चालन करता है, अग्र अभिनति हो गई। लेंज का नियम, हाँ, पश्च के लिए इस तरीके से होता है।
पश्च के लिए कैसा होता पश्च
देखिए ये देखिए यहाँ पे जेनर भंजन हो जाता है पश्च के लिए, और यहाँ पर जो ऑपरेट होता है डायोड उसको जेनर डायोड बोलते हैं। अगला देखिए लेंज का नियम बताइए, लेंज का नियम ऊर्जा संरक्षण के अनुकूल है कि नहीं है? बिल्कुल सही बात है, लेंज का नियम ऊर्जा संरक्षण के अनुकूल ही है।
सर थोड़े
और लेंज का नियम क्या बताया था कि विद्युत वाहक बल जो उत्पन्न होता है हमेशा उस कारण का विरोध करता है जिसने इसको उत्पन्न किया है। प्रत्यावर्ती धारा के लिए आपको V R M S, I R M S, cos phi का derivation very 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 important, इसको जरूर कर लीजिएगा। तरंगाग्र कितने प्रकार के होते हैं मैंने आपको कॉपी में लिखा है, तरंगाग्र गोली तरंगाग्र, बेलनाकार तरंगाग्र और समतल तरंगाग्र, ठीक है ना।
तो बेलनाकार और समतल तरंग।
लेस इंपॉर्टेंट है, कम ही आता है क्वेश्चन। पार्थिव दूरदर्शी का नामांकित चित्र मैंने सारा करा रखा आपको। पार्थिव दूरदर्शी, नामांकित रेखा चित्र आवर्धन क्षमता का निगमन और न्यूनतम दूरी पर बने तो ये सब कुछ करवा चुका हूँ मैं आपको। ओके तो ये इस तरीके से ये वाला भी जो पेपर होता है, दो पेपर आज फिनिश हो चुके हैं, ठीक है ना? तो आज के लिए इतना काफ़ी है। कोशिश करिए कि आज आप दिन भर में इन दोनों पेपर का कंप्लीट सोल्यूशन बैठ करके बना लें, ठीक है ना? अगर दो पेपर का कंप्लीट सोल्यूशन आप बैठ करके बना लेते हैं तो बहुत बड़ी बात होती है। कल करेंगे मेरे ख्याल से इसका तीसरा और आखिरी पेपर बाकी बाकी है, तीसरा है ना?
यस सर।
एक और बचा ये,
तो दो होंगे मैं भी अभी।
हाँ अभी दो और बाकी हैं। अरे बहुत सारे हैं। चलिए तो अभी हमको और सारे पेपर लगाने का मौका मिलेगा तो हम लोग इसको लगाएँगे, ठीक है ना? तो आज के लिए यहीं पर इजाज़त दीजिए, बहुत बहुत नमस्कार, धन्यवाद।